नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel A aracademy में। तो दोस्तों, आज से हम entomology का भी सेशन चालू कर रहे हैं और एग्रो कई सारे सब्जेक्ट हो चुके हैं और entomology बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं और बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर entomology को शुरू कीजिए, तो आज से हम entomology को भी शुरू कर रहे हैं और बहुत जल्द इसको ख़त्म करेंगे और फिर स्टैट को चालू करेंगे और लगभग सारे सब कवर सब्जेक्ट को कवर कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिले और वीडियो को लाइक करके हमें भी मोटिवेट करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला जैसा पार्ट है जो कि इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, अगर आपके पास बुक होगी तो उसमें होंगे। तो चलिए, पहला है N P V is mostly use to control lepidopteran insect. तो जो एन पी वी होता है, जिसे नेफ्थलीन पॉलीहाइड्रोसिस वायरस कहते हैं, वो जो है मोस्टली यूज होता है किसके लिए, जो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के इंसेक्ट होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट है bud necrosis in groundnut is transmitted by thrips. जो बड नेक्रोसिस होता है ग्राउंडनट का, वो थ्रिप्स के द्वारा ट्रांसमिट होता है। Binomial nomenclature was first given by Carl von Linnaeus. Carolus Linnaeus जिन्हें कहते हैं, उन्होंने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था, जिसे हिंदी में द्विनाम पद्धति भी कहते हैं, वो दिया था कैरोलस लीनियस ने। The scientific name of maize stem borer, maize stem borer का जो साइंटिफिक नेम है वो है काइलोपार्टेलस। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, बहुत पूछा जाता है। आ, क्या कर देता है कि डेड हार्ट बन जाता है जब ये स्टेम बोरर कर देता है, स्टेम में छेद कर देता है, जो हमारा डेड हार्ट के नाम से जाना जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये इंसेक्ट। नेक्स्ट है termite control can also be done by. जो टर्माइट होती है जिसे दीमक कहते हैं, वो किसके द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है? तो वो हम अगर केमिकल से कंट्रोल नहीं करना चाहते तो इरिगेशन हमारा बहुत ही अच्छा मेजर है किसका, टर्माइट कंट्रोल करने का। क्या करते हैं इसमें कि एक प्रकार से पूरी फील्ड को क्या कर देते हैं, फ्लड कर देते हैं, भर देते हैं, फिर उसको पानी को ड्रेन कर देते हैं, निकाल देते हैं, जिससे क्या होता है कि जो टर्माइट होती है वो हमारी मर जाती है। नेक्स्ट है, और इसी के साथ हम अगर केमिकल यूज करना चाहते हैं तो इसी के साथ हम इरिगेशन के साथ ही केमिकल का भी यूज कर लेते हैं, जिससे पूरी फील्ड में क्या होता है, केमिकल मिल जाता है, तो वो भी बहुत अच्छा मेजर है। नेक्स्ट है the chief excretory organ in insect. जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है इंसेक्ट में वो क्या होता है, वो होता है मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स। नेक्स्ट है juvenile hormone secreted by. Juvenile hormone किसके द्वारा सेक्रेटेड होता है, वो होता है कार्पोरा एलिया द्वारा।
नेक्स्ट है tree binding is useful for control of mango mealybug. जो ट्री बाइंडिंग होती है, मैंगो मिलीबग अगर होता है तो उसके लिए क्या करते हैं कि केमिकल से ट्री की बाइंडिंग कर देते हैं। केमिकल क्या उसमें कुछ ऐसा स्टिकी पदार्थ होता है, स्टिकी ऑब्जेक्ट होता है, जिससे क्या होता है मिलीबग क्या होता है स्टेम में ऊपर को चढ़ता है। तो जब हम स्टिकी बाइंडिंग कर देंगे तो वो मिलीबग उसमें चढ़ नहीं पाएगा, उसमें क्या होगा चिपक जाएगा और वहीं पर मर जाएगा, तो वो हमारा कहलाता है ट्री बाइंडिंग। नेक्स्ट है the main characteristic feature of an insect is, जो इंसेक्ट होता है उसका मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होता है वो होता है थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स। जो लेग्स होते हैं वो थ्री पेयर्स होते हैं। नेक्स्ट है which is the best suitable species for bee culture. जो हनी बी कल्चर के लिए बेस्ट स्पीसीज कौन सी है वो है Apis mellifera. Next what is optimum plant population for BT cotton. BT cotton के लिए ऑप्टिमम प्लांट पॉपुलेशन कितनी होती है वो होती है ten thousand plants per hectare. Next है largest size of honey bee. जो लार्जेस्ट साइज की हनी बी होती है, तीन स्पीसीज होती हैं हनी बी की मेनली, तो उसमें जो सबसे लार्जेस्ट होती है, जो सबसे बड़ी होती है वो कौन सी होती है, एपिस डोर्सेटा। अगला है bromadiolone is an effective rodenticide. जो ब्रोमेलिडोन केमिकल होता है वो क्या है, रोडेंटिसाइड होता है, जो क्या करता है रोडेंट्स को मारता है। नेक्स्ट है bacteria is produced at commercial level for pest Bacillus thuringiensis. तो कौन सा बैक्टीरिया है जो पेस्ट के लिए यूज होता है वो है बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस, जो बीटी कहलाता है हमारा। नेक्स्ट है house fly spread the disease. House fly कौन सी डिजीज को स्प्रेड करती है, cholera. The safe insecticide for vegetable. Vegetables के लिए सेफ इंसेक्टिसाइड कौन सा है जो कि कम टॉक्सिक होता है, लेस टॉक्सिक होता है, वो है मैलाथियन। नेक्स्ट है the most widely used pheromone is, सबसे ज़्यादा या बहुत ज़्यादा यूज होने वाला फेरोमोन क्या कौन सा है, वो है सेक्स फेरोमोन फीमेल। तो फेरोमोन क्या होता है, ट्रैप होता है, एक प्रकार से इंसेक्ट के लिए ट्रैप होता है, जिसको हम क्या करते हैं कि स्टेबल कर देते हैं फील्ड पर, और इसमें जो भी फीमेल्स हैं वो क्या होती हैं, अट्रैक्ट हो जाती हैं और एक जाल में फंस जाती हैं, जिससे जब सारी फीमेल्स अट्रैक्ट होकर जाल में रह जाती हैं तो सिर्फ मेल ही बाहर रहते हैं और उनका रिप्रोडक्शन रुक जाता है, जिससे उनकी पॉपुलेशन बढ़ नहीं पाती है, तो वो हमारा कहलाता है फेरोमोन ट्रैप। नेक्स्ट है major pest of cucurbits is. तो कुकर बिट्स की जो भी क्रॉप होती हैं, पंपकिन हो गया, खीरा हो गया, कुकम्बर हो गया, ये सब जो भी कुकर बिट्स की क्रॉप है, इनके लिए जो मेजर पेस्ट है वो कौन सा है, पंपकिन बीटल। नेक्स्ट है diamond back moth is a pest of. Diamond back moth किसका सीरियस पेस्ट है, वो है क्रूसीफर्स का। क्रूसीफर्स की जो भी क्रॉप्स हैं, मस्टर्ड हो गया, कैबेज हो गया, कॉलीफ्लावर हो गया, तो इनके लिए जो डायमंड बैक मोथ है वो एक बहुत ही सीरियस पेस्ट है। नेक्स्ट है the Bollgard is transgenic cotton. जो बाल गार्ड है वो क्या है, ट्रांसजेनिक कॉटन। नेक्स्ट है the most suitable fumigant for quarantine purposes. तो सबसे अच्छा फ्यूमिगेंट कौन सा है क्वारंटाइन पर्पज़ के लिए, ग्रेन के क्वारंटाइन करने के लिए। अगर ग्रेन में स्टोरेज पेस्ट से बचाना है, उसको क्वारंटाइन करना है, तो कौन सा फ्यूमिगेंट सबसे अच्छा है, वो है मेथाइल ब्रोमाइड। क्या करते हैं इसको, जिस भी में हम क्या करते हैं अनाज को रखेंगे जिसमें, या फिर जिस कमरे में अनाज को रखेंगे, तो उससे क्या करते हैं पहले हम फ्यूमिगेंट का यूज करते हैं, उसको डिसइनफेक्ट कर, इन्फेक्ट कर देते हैं पूरे रूम को और पूरे उस टैंक को, या फिर जहाँ पर भी हम अनाज को रखते हैं। नेक्स्ट है the most effective moulting hormone is insect is. तो मोल्टिंग हार्मोन कौन सा होता है इंसेक्ट में, वो होता है इक्डियोसोम। नेक्स्ट है the major excretory product of insect. जो एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट कौन सा होता है इंसेक्ट का, वो है यूरिक एसिड। नेक्स्ट है Nosema disease is honey bees is caused by the protozoa. तो नोसेमा डिजीज किसके द्वारा होती है, वो होती है प्रोटोजोआ के द्वारा। किसमें होती है, हनी बीज में होती है, मधुमक्खियों में होती है। किसके द्वारा, नोसेमा एपिस नाम के प्रोटोजोआ के द्वारा। नेक्स्ट है silver shoot and onion leaf in rice is caused by gall midge. तो जो सिल्वर सूट होता है, ऑनियन लीफ एक डिजीज होती है राइस में, वो किसके द्वारा होती है, गाल मिज इंसेक्ट के द्वारा। ओरेसोलिया ओराइजी जिसे कहते हैं, ओरेसोरिया ओराइजी। नेक्स्ट है bud necrosis in watermelon and musk melon in transmitted by. तो वाटरमेलन और मस्क मेलन में बड नेक्रोसिस होता है, वो किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है, एफिड्स के द्वारा। अगला है insect can survive at higher temperature and low humidity. तो कौन सा इंसेक्ट है जो हायर टेम्परेचर या ज़्यादा टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकता है और लो ह्यूमिडिटी में, लो मॉइस्चर कंटेंट में भी सर्वाइव कर सकता है, वो है खपरा बीटल। नेक्स्ट है protein hydrolysate is used as an attractant, attractant for the control of fruit fly. तो ये एक केमिकल है प्रोटीन हाइड्रोलि-, हाइड्रोलाइसेट, जो क्या होता है अट्रैक्टेंट के रूप में काम करता है। जो फ्रूट फ्लाई होते हैं इनके जो भी कीड़े होते हैं वो उनको क्या करता है, अट्रैक्ट करता है ये केमिकल, तो वो अट्रैक्टेंट कहलाता है, वो है प्रोटीन हाइड्रोलाइसेट। नेक्स्ट है Aphelinus mali has been a successful parasitoid in controlling. तो एफेलिनस माल, माली भी इसे कहते हैं, M A double L I. तो ये किसके लिए यूज होता है, जो एक पैरासिटॉइड है ये यूज होता है एप्पल वुली एफिड के लिए, एप्पल वुली एफिड के लिए यूज होता है एफेलिनस माली। नेक्स्ट है Rodolia cardinalis has been successfully predator in controlling. तो वो किसके लिए होता है, cottony cushion scale. Cottony cushion scale जो होता है उसके लिए रोडोनिला कार्डिनेलिस नाम का प्रीडेटर यूज किया जाता है कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट है the infection of which insect start from the field. तो किस इंसेक्ट का जो इन्फेक्शन है वो फील्ड से ही स्टार्ट हो जाता है, वो स्टोरेज से पहले फील्ड में ही स्टार्ट हो जाता है, वो है एंगोटोइस ग्रेन मोथ।
अगला है if a pest is confined to a particular area and occurs regular regularly its infection is termed as. तो जो पेस्ट हमारा किसी एक पर्टिकुलर एरिया में होता है और रेगुलर होता है, उसका इन्फेक्शन रेगुलर होता है, तो वो क्या कहलाता है, एंडेमिक डिजीज या फिर एंडेमिक पेस्ट। नेक्स्ट है the toxin produced by Bacillus thuringiensis interferes with the insect. तो जो बीटी कॉटन हमारा जो ट्रांसजेनिक कॉटन है, बीटी कॉटन डेवलप किया गया है, उसमें बैसिलस थ्यूरोजेनेसिस बैक्टीरिया को डेवलप किया गया है इंसेक्ट से लड़ने के लिए। तो वो इंसेक्ट के किस पार्ट पर डैमेज करता है, किस पार्ट पर अटैक करता है, तो वो है डाइजेस्टिव सिस्टम। बीटी नाम का जो बैक्टीरिया होता है वो इंसेक्ट के डाइजेस्टिव सिस्टम को ख़राब करके फिर उसको नष्ट करता है। नेक्स्ट है the headquarters of directorate of plant protection quarantine and storage is located at. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Directorate of plant protection quarantine and storage located at Faridabad, Haryana. और अभी जैसे आप सभी को पता है कि लोकट्स का अटैक हुआ था, जिससे कि बहुत ही नुकसान हुआ है हमारे इंडिया में और यूपी तक आ गया है ये। तो लोकट्स के लिए अभी हाल ही में जो हमारा directorate of plant protection and quarantine storage centre है, उसने अभी जगह निकाली है entomology के लिए, एक सौ उनतालीस पोस्ट निकाली है। जो भी एमएससी entomology से हैं वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है Iprecania melanoleuca is a lepidopteran parasitoid effective against sugar cane pyrilla. तो जो शुगर केन पायरिला इंसेक्ट होता है उसके लिए इप्रिकेनिया मेलो मेलानोल्यूका एक लेपिडोप्टेरन पैरासिटॉइड है, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर का पैरासिटॉइड है जो शुगर केन पायरिला को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट है enforcement of laws for the control of insect pest in India is govern by. तो जो इंसेक्ट पेस्ट के लिए लॉ बनाते हैं वो कौन सा हमारी कमेटी है, कौन सी ऐसा इंस्टीट्यूट है जो बनाता है, तो वो है destructive insect and pest act 1914। Next है राइस स्टेम बोरर, जिसको सर्पोफैगा इंसेटुलस कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम है, is absolute monophagous pest of rice. जो Scirpophaga incertulas rice stem borer वो मोनोफैगस और एब्सोल्यूट पेस्ट है राइस का। नेक्स्ट है वेक्टर ऑफ राइस, जो राइस टुंगरू होता है इज ग्रीन लीफ हॉपर, उसका वेक्टर होता है ग्रीन लीफ हॉपर जिसे जीएलएच कहते हैं, नेपोटेटिक विरेसेंस। नेक्स्ट है vector of rice grassy stunt disease जो होती है उसका जो वेक्टर होता है वो होता है ब्राउन प्लांट हॉपर या नीला पर होता है लुगेंस। ये दोनों क्वेश्चन आपको पैथोलॉजी में बताए जा चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये टुंगरू और ग्रासी स्टंट डिजीज है और ये फैलती किसके द्वारा है, वेक्टर इनके जो है ये इंसेक्ट हैं, तो ये दोनों जगह है क्वेश्चन ये। नेक्स्ट है chaffy grains with black spot in rice are due to gandhi bug. तो जो चैफी ग्रेन्स होते हैं और उनमें ब्लैक स्पॉट होता है तो वो किसका सिम्टम है, वो है गंदी बग का सिम्टम है। अगर हमें चैफी ग्रेन्स दिखाई दे रहे हैं या फिर ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहे हैं ग्रेन में, राइस के ग्रेन में, तो हमें समझ जाना चाहिए कि उसमें गंदी बग का अटैक हो चुका है, जिसका नाम है लेप्टोकोराइजा एक्यूटा। गंदी बग का जो साइंटिफिक नेम है वो है लेप्टोकोराइजा एक्यूटा। नेक्स्ट है in rice gandhi bug cause damage on the stage. तो गंदी बग राइस में किस स्टेज पर डैमेज करता है? वो करता है मिल्की स्टेज पर। तो जैसे आपको सिम्टम पता ही है कि सिम्टम क्या होते हैं कि ग्रेन्स में ब्लैक स्पॉट होते हैं। तो अटैक किस टाइम होगा? ग्रेन्स बनने के टाइम ही या ग्रेन बनने के थोड़ा पहले ही होगा, तो वो हमारी स्टेज कहलाती है मिल्की स्टेज। तभी वो, वो इतना प्रिवेंट हो जाएगा, डोमिनेंट हो जाएगा कि उस टाइम पर वो उसमें ब्लैक स्पॉट कर देगा। तो ये आपको याद रखना है कि गंदी बग कब आक्रमण करता है, अटैक करता है मिल्की स्टेज पर। नेक्स्ट है serious pest of wheat. Wheat का जो सीरियस पेस्ट है वो क्या है? टर्माइट। व्हीट स्टेम बोरर का नाम जो सिसेमिया इन्फ्रेंस है, अटैक इन नाइट। तो सिसेमिया इन्फ्रेंस जो होता है व्हीट का स्टेम बोरर होता है, वो कब अटैक करता है? वो करता है नाइट में। नेक्स्ट है specific pest of wheat nursery is. तो व्हीट की नर्सरी का स्पेसिफिक पेस्ट कौन सा है? गुजिया वीविल, टेनमाइकस इंडिकस जिसे कहते हैं, specific pest of wheat nursery. तो ये नर्सरी में लगता है, जहाँ भी नर्सरी से की जाती है व्हीट की क्रॉप, वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा अटैक करता है, जिसका नाम है गुजिया वीविल, टेनमाइकस इंडिकस। नेक्स्ट है कंट्रोल ऑफ टुंडू डिजीज। तो टुंडू डिजीज के लिए कंट्रोल के लिए क्या करते हैं? हॉट वाटर ट्रीटमेंट। 50 डिग्री सेल्सियस गर्म पानी में दो घंटे के लिए सीड को रखते हैं, जिससे टुंडू डिजीज का कंट्रोल होता है। नेक्स्ट है hopper burn symptom in rice is due to the. तो हॉपर बर्न सिम्टम जो है किसके द्वारा होता है? बीपीएच, नीला पर्वता लूगेंस या ब्राउन प्लांट हॉपर। तो इसमें क्या होता है, एक प्रकार से पत्तियां ऐसी झुलस जाती हैं, वो ब्राउन हो जाती हैं, ऐसा लगता है कि जैसे वो आग से झुलस गई हो, वो हमारा कहलाता है हॉपर बर्न। तो ये सिम्टम है हमारा बीपीएच या नीला पर्वता लूगेंस का। नेक्स्ट है vector of cotton leaf curl virus. तो कॉटन लीफ कर्ल वायरस का वेक्टर कौन है? वो है वाइट फ्लाई या फिर बेमेसिया टबैकी। नेक्स्ट है flaring of square in cotton is due to. तो कॉटन में फ्लेयरिंग ऑफ स्क्वायर सिम्टम जो होता है वो किसकी वजह से होता है? Spotted bollworm Iris viella. Next है russeting of cotton flower due to. तो जो कॉटन के फ्लावर होते हैं उनमें रेसेटिंग किसकी वजह से होती है? वो होती है पिंक बॉलवर्म की वजह से, पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएला जो साइंटिफिक नेम है। पिंक बॉलवर्म बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रेसेटिंग जो सिम्टम होता है वो होता है पिंक बॉलवर्म का, बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट है double seed formation in cotton ball is due to. तो डबल सीड फॉर्मेशन किसकी वजह से होता है? वो भी होता है पिंक बॉलवर्म की वजह से, पेक्टिनोफोरा गॉसिपिएला की वजह से। नेक्स्ट है large circular bore holes with faecal pellets on balls in the symptom of. तो सर्कुलर बोर हो जाते हैं, एक प्रकार से होल हो जाते हैं किसमें? बॉल्स में, जो भी कॉटन के बॉल्स होते हैं उनमें सर्कुलर होल्स हो, हो जाते हैं, तो वो किसका सिम्टम है? अमेरिकन बॉलवर्म का, जिसे कहते हैं हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा।
नेक्स्ट है safest insecticide for honey bee. Honey bee के लिए सेफेस्ट इंसेक्टिसाइड कौन सा है? तो वो है इंडोसल्फान। फिलहाल इंडोसल्फान बैन हो चुका है इंडिया में और अभी हाल ही में और भी लगभग तीस इंसेक्टिसाइड और केमिकल्स बैन हो चुके हैं इंडिया में, जिनकी लिस्ट आपको मिल सकती है अगर आप सर्च करेंगे गूगल पे। अभी हाल ही में बंद हुए हैं दस पंद्रह दिन पहले, और इंडोसल्फान तो कई वर्ष हो चुके हैं इसको बैन हुए, लेकिन जब ये यूज होता था तो ये एक सेफेस्ट इंसेक्टिसाइड था हनी बी के लिए। नेक्स्ट है pest population should be kept below. तो पेस्ट की पॉपुलेशन कितनी होनी चाहिए? वो होनी चाहिए इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल के नीचे। नेक्स्ट है the appropriate time for insecticide application to control damaging pest. तो कौन सा अप्रोप्रिएट टाइम होता है इंसेक्टिसाइड एप्लीकेशन के लिए? अगर पेस्ट का अटैक हो चुका है हमारे फील्ड में तो किस टाइम पर हमें इंसेक्टिसाइड डालना चाहिए, वो डालना चाहिए ई टी एल लेवल पर। नेक्स्ट है the pest which attack all the part of plant is. तो कौन सा पेस्ट है जो प्लांट के सभी पार्ट पर अटैक करता है, वो है टर्माइट या दीमक। दीमक प्लांट के सभी पार्ट पर अटैक करती है। नेक्स्ट है white grubs prefer to lay eggs on. तो व्हाइट ग्रब्स कहाँ पर अंडे देती है अपने, वो देती है सैंडी और सैंडी लोम सॉइल पर। नेक्स्ट है pest which has a status of international pest is desert locust. तो यही जिसका भी अटैक हुआ है आप हाल ही में, वो हमारा एक इंटरनेशनल पेस्ट है डेजर्ट लोकस्ट। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आने की भी संभावना है क्योंकि हाल ही में इसका अटैक हुआ है और रिसेंट मुद्दा है ये, तो इससे संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं, इसको आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट है recently method of control the bollworm. तो बॉलवर्म को कंट्रोल करने का रिसेंट मेथड कौन सा, वो है BT transgenic plant. BT cotton जो हम डेवलप कर रहे हैं वो हम बॉलवर्म के अगेंस्ट लड़ने के लिए हमने तैयार किया हुआ, तो जो कि एक रिसेंट मेथड है। नेक्स्ट है number of eggs per second lay by termite. तो टर्माइट के द्वारा एक सेकेंड में कितने अंडे दिए जाते हैं, वो है एक, one eggs per second. Next है the insect are poikilothermic, that is they have no precise mechanism for regulating the body temperature, so called the cold blooded organism. तो जो इंसेक्ट होते हैं वो कैसे होते हैं, कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिज्म होते हैं। जैसे हम लोग क्या होता है कि बॉडी के टेम्परेचर को क्या कर लेते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं, लेकिन हम लोग भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो इंसेक्ट है वो भी अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर सकते हैं, इसलिए वो क्या कहलाते हैं, कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिज्म या फिर पोइकिलोथर्मिक। नेक्स्ट है the total heat required for the completion of physiological process in the life history of a species is considered at constant और थर्मल कांस्टेंट। तो जितनी भी हीट रिक्वायर्ड होती है एक इंसेक्ट को उसकी पूरी लाइफ में, पूरी लाइफ साइकिल पूरी करने के लिए जितनी भी फिजियोलॉजिकल प्रोसेस होती हैं उसके लिए उसे हीट की ज़रूरत होती है। तो वो जो पूरी हीट होती है एक लाइफ में पूरी यूज होने वाली, वो कहलाती है कांस्टेंट और थर्मल कांस्टेंट। नेक्स्ट है control of weeds by biological agent known as parabiological control. तो अगर वीड्स का हम बायोलॉजिकल एजेंट्स के द्वारा कंट्रोल करते हैं तो हमारा बायोलॉजिकल कंट्रोल ही कहलाता है, या फिर पैरा बायोलॉजिकल कंट्रोल उसे कह सकते हैं। नेक्स्ट है International Institute of Biological Control in West Indies. तो International Institute of Biological Control कहाँ है? वेस्ट इंडीज में सिचुएटेड है। कब सिचुएटेड हुआ था? 1927 को। नेक्स्ट है International Organisation for Biological Control. तो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है वो तो है हमारा वेस्ट इंडीज में, लेकिन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो बायोलॉजिकल कंट्रोल का वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, इंस्टीट्यूट हमारा वेस्ट इंडीज में, ऑर्गेनाइजेशन हमारा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है क्रिप्टोबायोसिस। तो क्रिप्टोबायोसिस क्या होता है? A phenomenon when insect become quiescent due to adverse climate condition and show no visible sign of metabolic activity. तो एक प्रकार से ये इंसेक्ट का नेचर होता है कि उसमें क्या होता है, एडवर्स क्लाइमेट में एक प्रकार से डॉर्मेंट स्टेज में चला जाता है, तो और कोई भी विजुअल साइन नहीं दिखाता कि उसमें कोई भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी हो रही है, तो वो हमारी कंडीशन कहलाती है क्रिप्टोबायोसिस की। नेक्स्ट है लिनिनेटिक जोन। लिनिनेटिक जोन क्या होता है? The open water zone to the depth of effective light penetration. तो लाइट पेनिट्रेशन की मैक्सिमम एक प्रकार से डेप्थ हम कह सकते हैं कि इसमें वाटर में, कि वाटर में कहाँ तक जो है लाइट पेनिट्रेट कर सकता है उस वाटर को, वो हमारा कहलाता है लिनिनेटिक जोन। नेक्स्ट है वैक्स मोथ, जिसे Galleria mellonella, most serious pest of apiculture. तो एपीकल्चर में वैक्स मोथ जो होता है गैलेरिया मेलोनोला, वो बहुत ही सीरियस पेस्ट होता है। नेक्स्ट है cubicula, hind legs of honey bees also known as auricle. तो जो हिंड लेग्स होते हैं वो हमारे क्यूबिकुला कहलाते हैं और उन्हीं को ऑरिकल भी कहते हैं, किन में? हनी वैक्स में। हिंड लेग्स का मतलब होता है पीछे वाले लेग्स, जैसे फोर लेग्स, मिड लेग और हिंड लेग्स, तीन तरह के लेग्स होते हैं, तीन पेयर। तो सबसे आगे वालों को फोर लेग्स कहते हैं, मिडिल वालों को हमने मिडिल लेग्स कह दिया या फिर मिडिल लेग्स कह दिया, और लास्ट वालों को हमने हिंड लेग कह दिया। तो ये जो लास्ट के पेयर होते हैं लेग्स के, वो हमारे कहलाते हैं ऑरिकल। तो दोस्तों ये entomology का हमारा पहला पार्ट था, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अच्छे से तैयारी करते रहिए, बहुत ही जल्द हम आपको और भी वीडियो प्रोवाइड कराएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।